जब जब हिंद बाव को भूले आए विपदमहान बाई तूटे धर्टी कोई मिटे ही धर्मसुस्तान हम जाती भाषा प्रांत के अगरा पिच्रभेद से हम करेंगे तो तो हम कटेंगे तो इसलिए ये कता आवश्चक किसी भी राटर के राटर ये लिए तो संग ने हरी जंडी दे दी है योगी के फॉर्मूले को योगी के नारे को नारा बटेंगे तो कटेंगे वाला और इसके जरिये फॉर्मूला हिंदूों को एक जुट रखने का फॉर्मूला जाती सियासत के चक्रव्यू को तोड़ने का भी फॉर्मूला जिस पर चल कर बीजेपी ना सिर्फ अपने बूद को और मजबूत कर सकती है बलकि हिंदोतों के एजेंडे पर सत्ता में लंबे समय तक बनी भी रह सकती है योगी का ये नारा और फॉर्मूला अब टेस्टेड भी है हर यारा में उमीदों के उलट इस नारे ने कमाल किया सत्ता से बाहर जाती दिखी बीजेपी ने रिकॉर्ड हैट्रिक जर दिया इसके बाद तो तैय हो गया कि विपक्ष की जाती वाली सियासत का चक्रवियो योगी का ये नारा और फॉर्मूला ही तोड़ सकता है इसलिए आप सीधे सीधे संग से संदेश आया है कि बटेंगे तो कटेंगे नारा वेमनस से बाला नहीं बलकि एकता बहने वाला है स्लोगन कुछ में कटेंगे बटेंगे जो भी कहें स्पिरिट क्या है हिंदू समाज जा एकता से एकात पता से नहीं रहेगा तो कितियास केता है आप हम तो कहते हैं जब जब हिंद भाव को भूले आए विपदमहान बाई टूटे धर्ची कोई मिटे ही धर्मसुस्तान या मरगीत है तो उसको आज कल के बाशा में ऐसे आपने जो कहा है उसे हो सकता है तो मुद्दा कहें स्पिरिट यही है समाज की एकता एकात्व था हम जाती भाषा प्रांत के अगरा पिचला भेज से हम करेंगे तो हम कटेंगे तो इसलिए एकता आवश्चक के किसी बेराटर के राटर यहीं था इसके बाद तो तैय हो गया बलकि एकता बढ़ाने वाला है संग का यह संदेश यूही नहीं आ गया हर्याना के चुनावी नतीजों के बाद और यूपी महराश्च के चुनाव से पहले मत्रा में योगी और संग प्रमुग भागवत की बैठक हुई सुत्रों के मुताबिक बंद कमरे में ये बैठक करीब आदे घंटे चली जिसमें योगी ने संग प्रमुग के सामने अपनी बाते दिल खोल कर रखी बहुत मुंकिन है कि इस बैठक में हिंदू वोट बैंक को जात्यों में ना बटने देने पर चर्चा हुई हो और हर्याना को नजीर मान कर ये तए हुआ हो कि हिंदूों को एक जूट रखना है तो संदेश देना है कि बटेंगे तो कटेंगे इसलिए संग के सौ साल पूरे होने पर प्रेस कॉन्फेंस हुई तो जोशोर से योगी के इस नारे का समर्थन कर दिया क्या हिंद बाव को भूले आए विपदमहान बाई तूटे धर्टी कोई मिटे ही धर्मसुस्तान हम जाती भाषा प्रांत के अगरा पिच्रभेज से हम करेंगे तो तो हम कटेंगे तो इसलिए ये कता आवश्यक के किसी भी राटर के राटर ये था राश्ट से बढ़ करके कुछ नहीं हो सकता और राश्ट तब ससकत होगा जह हम एक रहेंगे नेक रहेंगे तभी नेक रहेंगे बटेंगे तो कटेंगे बीच चुनाव संग का ये संदेश इसलिए भी बड़ा है क्योंकि इस से एक सिंगनल मिला है कि बीजेपी आगे किस रणीति से चुनावों में जाएगी सामने यूपी में 9 सीटों पर उपचुनाव है महराश्ट में विधान सबा चुनाव है 9 सीटों पर हिंदूओं को एक जुट तो किया ही जा रहा है महराश्ट में भी कई उमिद्वार मान करने लगे है कि उनके इलाके में योगी की रहली रखी जाए ये तस्वीर देखिए जब मुंबई की सरकों पर योगी के बटेंगे तो कटेंगे नारे वाले पोस्टर लग गए थे जाहिर है बीच चुनास संग के इस संदेश के बाद बीजेपी हिंदू को एकजूट करने वाली रणनी थी और इस बटेंगे तो कटेंगे वाली नारे के साथ मजबूती से आगे बर सकती है फिर बहुत मुम्किन ये भी है कि महराश्ट के चुनावी मंचों से योगी की दाहार और उनके इस नारे की गूँच जादा सुनाई थे इसका टेलर या यू कहिए की विपर्च में बॉकलार भी दिखने लगी है कॉंग्रेस आरोब लगा रही कि आरेसिस का मनसूबा धुवी करन का है और योगी का ये जुमला महराश्ट में नहीं चलेगा ये आरेसिस का हमेशा से मनसूबा धुवी करन की राजजित करने करा है बटवारे की बात करने करा है मुझे नहीं लगता है महराश्ट की जमीन एक अलग तरह की है महराश के जनता का विचार एक अलग तरह का है छत्रपति शिवाजी महराज, शाहो महराज, बाबा साहब अमबेटकर और ऐसे महापुरुशों का राज है उनकी विचारधारा यहाँ पर चलती है उनकी विचारधारा को मानने वाले लोग महराश में रहते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि RSS अपने मनसूबे में पूरा होगी इसलिए है कि यह कही अभी इलाज इनके पास है महाजूती के पास, बिज़े के पास यह कही है कि बटवारा करो समाज समाज में, धर्म धर्म में भेद करो समाज में भेद करो, जाती में भेद करो यह इसके लिए उनको यूगी चाहिए लेकिन हमारी कॉइंस्ट्रिशन बोलती है कि सब समान है पुले आए विपदमहान बाई टूटे धर्टी कोई मिटे ही धर्मसुस्तान हम जाती भाषा प्रांत के अगरा पिच्रभेज से हम करेंगे तो तो हम कटेंगे तो इसलिए ये किताब अवश्चक के किसी भी राटर के राटर ये था रास्त से बढ़ कर कि कुछ नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता और रास्त तब ससकत होगा जब हम एक रहेंगे नेक रहेंगे तभी नेक रहेंगे बटेंगे तो कटेंगे बीच चुनाव संग का ये संदेश इसलिए भी बड़ा है क्योंकि इससे एक सिगनल मिला है कि बीजेपी आगे किस रणीत इसे चुनावों में जाएगी सामने यूपी में नौ सीटों पर उपचुनाव है महराश्ट में विधान सबा चुनाव है नौ सीटों पर हिंदूों को एक जूट तो किया ही जा रहा है महराश्ट में भी कई उमिद्वार मान करने लगे है कि उनके इलाके में योगी की रहली रखी जाए ये तस्वीर देखिए जब मुंबई की सरकों पर योगी के बटेंगे तो कटेंगे नारे वाले पोस्टर लग गए थे जाहिर है बीच चुनाज संग के इस संदेश के बाद बीजेपी हिंदूों को एक जूट करने वाली रणी थी और इस बटेंगे तो कटेंगे वाली नारे के साथ मजबूती से आगे बर सकती है फिर बहुत मुम्किन ये भी है कि महराश्ट के चुनावी मंचों से योगी की दाहार और उनके इसनारे की गूल्च जादा सुनाई दे इसका टेलर या यू कहिए कि विपर्च में बॉकलार्ट भी दिखने लगी है कॉंग्रेस आरोप लगा रही कि आरेसेस का मनसूबा धुवी करण का है और योगी का ये जुमला महराश्ट में नहीं चलेगा ये आरेसेस का हमेशा से मनसूबा धुवी करण की राजनीत करने कर रहा है मुझे नहीं लगता है महराश की जमीन एक अलग तरह की है महराश के जनता का विचार एक अलग तरह का है छत्रपति शिवाजी महराज, शाहो महराज, बाबा साहब अमबेटकर और ऐसे महापुरुशों का राज है उनकी विचारधारा यहाँ पर चलती है उनकी विचारधारा को मानने वाले लोग महराश में रहते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि RSS अपने मनसूबे में पूरा होगी इसलिए है कि यह कही अभी इलाज़िन के पास है महाजुथी के पास, भेजे के पास यह कही है कॉंग्रेस के इस बॉकलाड की वज़ा भी है योगी आदितनाथ ने हर्यारा में 13 रहलिया की जिसमें 9 सीटों पर BJP उमिदवार जीते यानि करीद 70 फीसदी का विनिंग परसेंट है जमू कश्मीर में योगी ने 4 रहलिया की और चारोई जगों पर BJP उमिदवारों को जीत मिली यानि 100% का स्टाइक रे अब सबारी यूपी उप चुनाओ का है महराश्ट विधान सबा चुनाओ का है BJP और संग को पता है कि इन दोनों चुनाओं में काम्याबी मिली तो एक बार फिर से राजनीतिक तोर पर हलाद BJP के लिए 2019 जीत जैसे हो जाएंगे 24 के जुनाओी जटकों से पार्टी उबर जाएगी इसलिए संग ने कमर कसली है और BJP तयार है हिंदूों को एकजूट करने वाले नेक्स चेप्टर के लिए जो खुलने जा रहा है देश के सबसे बड़े सूबे यूपी और महराज्ट के चुनाओं में ब्यूरो रिपोर्ट टाइमस राउन और भारत